पहल में आपका स्वागत है। टीचर अपना एम्प्लॉय नंबर और डेट ऑफ बर्थ इंटर करके PAL ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। लैंडिंग पेज पर सबसे पहले टीचर की प्रोफाइल देखी जा सकती है, जिसमें जिस टीचर का नाम और जिस क्लास को पढ़ाता है या पढ़ाती है लिखी होती है। छह अलग बटन होते हैं, नीले रंग के कॉलम में होते हैं, जिसमें सबसे पहला बटन होता है डैशबोर्ड का, जिसके नीचे असेसमेंट होमवर्क का बटन होता है। तीसरा बटन स्टूडेंट प्रोफाइल देखने के काम आता है। चौथा बटन आपको कम्युनिकेशन सेंटर से जोड़ता है। पांचवा बटन आपको न्यूज़ और अनाउंसमेंट सेंटर से जोड़ता है। छठा और आखिरी बटन लॉग आउट के लिए होता है। स्टूडेंट की क्लास और सेक्शन को काले रंग के आइकन में दर्शाया गया है। स्टूडेंट द्वारा ऐप का प्रयोग किए जाने वाली अवधि को हरे रंग के बटन से दर्शाया गया है। बेल या घंटी का काम टीचर्स को नोटिफिकेशन दिखाना होता है, जहां पर उन्हें सभी प्रकार की सूचनाएं मिलेंगी, जैसे कि स्टूडेंट द्वारा किसी टेस्ट को पूरा किया जाना या किसी विषय पर उनका कोई डाउट या संदेह। डैशबोर्ड पर दो क्विक लिंक दिए गए हैं। पहला क्विक लिंक है न्यू असेसमेंट और होमवर्क, यह होमवर्क अपलोड करने में मदद करेगा। दूसरा क्विक लिंक है व्यू स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन, यह विद्यार्थियों की जानकारी देखने के काम आएगा। क्विक लिंक के दाहिने ओर स्टूडेंट की लिस्ट होती है। इस लिस्ट के दाहिने ओर एक और कॉलम होता है जो एक्टिव वर्क को दर्शाता है। एक्टिव वर्क एरिया में एक हरे रंग का आइकन टेस्ट असेसमेंट या होमवर्क में क्लास द्वारा किए गए प्रदर्शन को दर्शाता है। वहीं नीले रंग का आइकन उन स्टूडेंट की संख्या को दर्शाता है जिन्होंने टेस्ट और असेसमेंट दिया हुआ होता है। कार्ड में दिए गए दूसरे बटन पर क्लिक करने पर उन स्टूडेंट की डिटेल देख पाएंगे जिन्होंने एक स्पेसिफिक टेस्ट या असेसमेंट सबमिट किया होता है या किसी का पेंडिंग होता है।
क्रिएट न्यू पर हम क्लिक करके नई असेसमेंट या होमवर्क भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले सिलेक्ट ग्रेड, सबसे पहले टीचर ये तय कर सकता है कि वह किस क्लास के लिए नया असेसमेंट या होमवर्क अपलोड करना चाहता है। इसके बाद टीचर अपना सब्जेक्ट का चयन करता है। इसके बाद वह टॉपिक और नंबर ऑफ़ क्वेश्चन सेलेक्ट करने होते हैं और अंत में टीचर स्टूडेंट द्वारा गया हासिल किए जाने वाले सभी क्वेश्चनों को चूज कर सकता है। उसमें मीडियम, इजी और हार्ड तीन तरह के क्वेश्चन होते हैं। असेसमेंट क्रिएट करने के लिए चार टेबल को भरना होता है। सबसे पहले टाइटल, टाइटल लिखना होता है। उसके बाद एडिशनल comment, कोई भी comment डालना होता है, ये ऑप्शनल होता है। तीसरा होता है due date and time, exam कब तक दे सकते हैं उसकी डेट और टाइम होता है। आखिरी विकल्प होता है असेसमेंट ड्यूरेशन। होमवर्क वाले हिस्से में भी ऐसी चार टैब होती हैं। नया होमवर्क अपलोड करने के लिए इन चारों टैबों को भरा जाना होता है। इनमें तीन टेबल सेम होती हैं, जैसे कि हमने असेसमेंट वाले हिस्से में देखी थी। और चौथी टैब जो होती है इसमें एडिशनल लिंक की होती है, जिसमें हम यूट्यूब वीडियो या कोई भी वेब लिंक और जोड़ सकते हैं। जब भी कोई भी नया असेसमेंट या होमवर्क अपलोड किया जाएगा तो स्टूडेंट को अपने आप नोटिफिकेशन मिल जाएगा। टीचर तीसरे बटन का इस्तेमाल करते हुए स्टूडेंट की सभी इन्फॉर्मेशन यहाँ देख सकते हैं, उसकी परफॉर्मेंस और उसकी डिटेल सारी चीज़ें देख सकते हैं। अगले बटन में हम क्यूरी देख सकते हैं, जिसमें कम्युनिकेशन सेंटर में कोई भी स्टूडेंट कोई क्यूरी डालता है उसको हम देख सकते हैं। पांचवा बटन होता है न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट, डिपार्टमेंट की कोई भी न्यूज़ और अनाउंसमेंट हम इसमें देख सकते हैं। और छठा और सबसे लास्ट बटन होता है लॉग आउट, इसमें हम इससे ऐप से लॉग आउट हो जाएंगे।